नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Poor Movie Goer पे। दोस्तों अभी अभी मैंने देखी जी फाइव की web series Abhay season two. दोस्तों ये जो वेब सीरीज़ है इसके जो एपिसोड्स हैं वो तीन किस्तों में हमारे सामने पेश किए गए थे। सबसे पहले एपिसोड वन, टू और थ्री रिलीज़ किया गया था, उसके बाद फोर एंड फाइव और अब फाइनली सितंबर उनतीस तारीख को सिक्स, सेवन, एट, मतलब कि पूरी वेब सीरीज़ जो है सितंबर उनतीस को रिलीज हो गई। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पूरे एपिसोड्स देख लिए हैं, मतलब कि कुल मिला जुला कर यहाँ पर जो आठ एपिसोड्स हैं और हर एपिसोड लगभग फोर्टी मिनट के आसपास का है। तो दोस्तों सारे एपिसोड मैंने देख लिए हैं और अब अपना रिव्यू लेके आप लोग के सामने आ गया हूँ। और इस रिव्यू में मैं बात करने वाला हूँ कि इस वेब सीरीज़ में क्या है अच्छा, क्या है कमियाँ और बहुत ही कम कहानी के बारे में। तो दोस्तों आप सबसे मैं बस यही उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों बात करें कहानी के बारे में, तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि अभय सीजन वन की तरह यहाँ पर भी आप सभी को सीरियल किलर्स की कहानियाँ बताई गई हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो पैटर्न है, जो कॉन्सेप्ट है, मुझको इसीलिए बहुत ही ज़बरदस्त लगा क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक ही सीरियल किलर को पकड़ के उसके ऊपर पूरी वेब सीरीज़ नहीं बनाई गई है। यहाँ पर हर एपिसोड में एक अलग नए सीरियल किलर की कहानी हमारे सामने पेश की जाती है। उस सीरियल किलर ने किस तरीके से आतंक मचाया है, किस तरीके से वो मर्डर करता है और किस तरीके से पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है वगैरह वगैरह यहाँ पर हर एपिसोड में आपको देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पर सीजन टू में थोड़ी सी कहानी में बदलाव किए गए हैं। जैसा कि अगर आप सभी ने सीज़न वन देखा होगा तो आप सभी को पता होगा कि वहाँ पर आठ एपिसोड्स थे और छः सीरियल किलर्स की कहानियाँ हमको बताई गई थी और वो छः सीरियल किलर्स की कहानियाँ रियल इंसिडेंट से इंस्पायर्ड थी, जिनके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है true stories of serial killers का। उस वीडियो को भी दोस्तों आप लोग जरूर देखिएगा। तो दोस्तों अब अगर हम बात करें Abhayseason2 के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर जो कहानी है उसमें थोड़ा सा नयापन और थोड़ा सा बदलाव लाने की कोशिश की गई है। मतलब कि यहाँ पर भी हर एपिसोड में एक नए सीरियल किलर की कहानी और इन्वेस्टिगेशन दिखाई गई है, उसको किस तरीके से पकड़ा जाएगा वगैरह वगैरह दिखाया गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एपिसोड नंबर थ्री में एंट्री होती है राम कपूर की, जो कि एक बस को हाईजैक करते हैं और कुछ बच्चों का अपहरण कर लेते हैं। और अब पुलिस ने उनको पकड़ लिया है, लेकिन वो बच्चों का अता पता नहीं बता रहे हैं। वो कुछ शर्तें रखते हैं और उनकी शर्तें ये होती हैं कि मैं तुम लोगों को कुछ सीरियल किलर्स के केसेस दूंगा और तुमको उन केसेस को सॉल्व करना है। जब जब तुम एक केस सॉल्व करोगे तो मैं कुछ कुछ बच्चों को रिहा करता जाऊंगा, मतलब कि कुछ कुछ बच्चों का लोकेशन तुम्हारे साथ शेयर करता जाऊंगा। तो दोस्तों किस तरीके से ऑफिसर अभय एक के बाद एक केसेस सॉल्व करते हैं और क्या-क्या केसेस उनको मिलते हैं सॉल्व करने के लिए, और क्या राम कपूर अपने वादे पर खरे उतरेंगे, क्या केस सॉल्व होने के बाद वो बच्चों को छोड़ देंगे, और इस राम कपूर का क्या लेना देना है इन सीरियल किलर से, इन केसेस से जो वो एक के बाद एक ऑफिसर अभय को दे रहा है सॉल्व करने के लिए। ये सारी कहानियाँ दोस्तों आपको इस सीज़न को पूरा देखने के बाद ही पता चलेगी, इससे आगे मैं कहानी के बारे में नहीं बता सकता। अब मैं दोस्तों बात करूं अगर यहाँ पर कुछ पॉजिटिव चीज़ों के बारे में, कुछ अच्छाइयों के बारे में, तो दोस्तों सबसे पहली जो अच्छाई है मैंने आपको बताई थी कि हर एपिसोड में एक नए सीरियल किलर की कहानी जो कि इंटरेस्टिंग है। और यहाँ पर दोस्तों जो भी नेगेटिव किरदार आपको देखने को मिलते हैं, मतलब कि जितने भी सीरियल किलर्स यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, उन सभी का काम आपको अच्छा लगेगा, वो कहानी भी आपको अच्छी लगेगी और साथ ही साथ उन लोगों का जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको अच्छा लगने वाला है। और उसके बाद अगर यहाँ पर मैं दोस्तों बात करूँ इन्वेस्टिगेशन के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही रियल वे में इन्वेस्टिगेशन बताई गई है। बहुत ही जल्द यहाँ पर ऑफिसर अभय का दिमाग जो है बहुत ही तेज़ चलता है और बहुत ही जल्द वो जान जाते हैं कि भैया कहाँ पे क्या करना है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसी पॉजिटिव चीज़ें हैं जिसके चलते आप इस वेब शो के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। यहाँ पर जो कहानियाँ हैं सीरियल किलर्स की वो भी आपको इंटरेस्टिंग लगती है, अपने साथ जोड़ लेती हैं। लेकिन अगर एक कमी के बारे में मैं बात करूँ तो दोस्तों वही कमी है कि थोड़ा सा भी यहाँ पर सस्पेंस नहीं रखा गया है। मतलब कि दोस्तों एक सीरियल किलर जो खून कर रहा है, मर्डर कर रहा है, वो कौन है, कैसा दिखता है, इन चीज़ों को एपिसोड के शुरुआत में ही रिवील कर दिया जाता है। और अगर ऐसा ना करके एंड में रिवील किया जाता और बहुत ही बढ़िया सस्पेंस रखा जाता तो शायद ये वेब सीरीज़ और भी ज़बरदस्त लग सकती थी। लेकिन दोस्तों कुल मिला जुला कर अगर मैं बात करूँ इस वेब शो के बारे में तो दोस्तों ये एक अच्छा सा वेब शो है जो कि जी फाइव पर उपलब्ध है। कुल मिला जुला कर आठ एपिसोड हैं। और अगर आप लोगों को सीरियल किलर्स की कहानियाँ देखना पसंद है, ब्रूचुअल वे में जो सीरियल किलर्स मर्डर कर देते हैं, साइको सीरियल किलर्स किस तरीके से खून कर देते हैं वगैरह वगैरह, इस तरीके की चीज़ें और इस तरीके की कहानियाँ में अगर आपको इंटरेस्ट है तब दोस्तों आप इस वेब सीरीज़ को ज़रूर देखिएगा, आप इसको मिस मत कीजिएगा। लेकिन अगर आपको मर्डर, साइको सीरियल किलर्स की कहानियाँ सुनना अगर पसंद नहीं है तब आप इस वेब शो से दूर रह सकते हैं। ये वेब शो कई लोगों को अनकंफर्टेबल फील करा सकता है।